Hello students, good evening. आज टेस्ट हुआ है class test zero one class twelfth subject chemistry.
Four
Total question थे बीस और टोटल मार्क्स भी बीस हैं। ये अपना राजकीय विद्यालय और उसके बाद बीस सवाल हैं, एक एक वन बाय वन मैं सबका उत्तर बता देता हूँ आपको क्या है। सबसे पहला सवाल है वर्ग फोर्टीन,
Q T
वर्ग चौदह के तत्व को एन प्रकार के अर्धचालक में उपयुक्त अशुद्धि मिस अपमिश्रित करके रूपांतरित करना है। एन प्रकार के अर्धचालक में बदलना है किसको? वर्ग चौदह के तत्व को। तो ये किस अशुद्धि किस वर्ग से संबंधित होनी चाहिए? तो एन टाइप का अर्धचालक बनाने के लिए आपको पता है पंद्रहवें वर्ग की अशुद्धि मिलाते हैं, तो उत्तर हो जाएगा पंद्रहवें वर्ग की अशुद्धि। और यदि पी टाइप का तो एक कम, एन टाइप का तो एक ज़्यादा। क्लियर? नेक्स्ट, अनुचुंबकीय पदार्थों के दो उदाहरण लिखिए। तो यहाँ एक O2 लिख सकते हो, Fe plus two लिख सकते हो, सी आर प्लस थ्री लिख सकते हो। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, वो अनुचुंबकीय पदार्थ होते हैं। नेक्स्ट है, चालकों की चालकता की परास क्या है? चालकों की चालकता की परास बतानी है आप लोगों को। तो चालकों की चालकता की परास है दस की पावर चार ओम इनवर्स मीटर इनवर्स से दस की घात सात ओम इनवर्स मीटर इनवर्स, ये आंसर हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट है, एफ केंद्र किसे कहते हैं? तो जब ऋणायनिक रिक्तिकाओं का स्थान इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेते हैं तो उस स्थान को एफ केंद्र के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये कलर के लिए उत्तरदायी होते हैं। ऋणायनिक रिक्तिकाओं का स्थान जब कौन ग्रहण कर लेते हैं? इलेक्ट्रॉन। ऋणायनिक रिक्तिकाओं का स्थान जब इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेते हैं और ये स्थान एफ केंद्र के नाम से जाने जाते हैं और ये कलर के लिए उत्तरदायी होते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, द्विविम वर्ग निबिड़ संकुलन में उपसह संयोजन संख्या कितनी होती है? तो द्विविम वर्ग निबिड़ संकुलन में उपसह संयोजन संख्या यानी पांचवें सवाल का आंसर हो जाएगा चार, द्विविम वर्ग निबिड़ संकुलन। क्लियर? नेक्स्ट है छठा सवाल, एक यौगिक षटकोणीय निबिड़ संकुलित संरचना बनाता है यानी एचसीपी बनाता है। इसके पॉइंट पाँच मोल में जब एचसीपी बनाता है, मान लीजिए इसमें अवयवी कणों की संख्या एक है, एचसीपी जो जालक बनाता है उसमें टोटल अवयवी कण एक है, तो चतुष्फलकीय रिक्तियां क्या होंगी?
चतुष्फलकीय रिक्तियां टेट्राहेड्रल और अष्टफलकीय रिक्तियां ऑक्टाहेड्रल। तो यदि अवयवी कणों की संख्या मान लीजिए एचसीपी में एक है तो ऑक्टाहेड्रल एक हो जाएगी, टेट्राहेड्रल दो हो जाएंगी। अब वो क्या कह रहा है देखो, कुल रिक्तियों की संख्या तो पॉइंट पाँच मो एक कण होगा, टोटल कण कितना एक, तो अष्टफलकीय रिक्तियां भी एक, चतुष्फलकीय रिक्तियां दो। वो कह रहा है पॉइंट पाँच मोल है अपने पास पदार्थ, है ना, तो पॉइंट पाँच मोल पदार्थ होगा तो पॉइंट पाँच मोल तो हो जाएंगी अष्टफलकीय रिक्त, अष्टफलकीय रिक्तियां, और एक मोल हो जाएंगी चतुष्फलकीय रिक्तियां, यानी अवयवी कणों की संख्या के बराबर तो हो जाएंगी अष्टफलकीय रिक्तियां और दुगुनी हो जाएंगी चतुष्फलकीय। टोटल रिक्तियां कितनी हो गई, एक और पॉइंट पाँच, टोटल एक पॉइंट पाँच मोल रिक्तियां हो गई। और एक पॉइंट पाँच मोल में कणों की संख्या कितनी होती है वो अपन कैलकुलेट कर लेते हैं। देखो एक पॉइंट पाँच गुणा छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस, इतने रिक्तियां हो जाएंगी टोटल। यानी छः पॉइंट जीरो दो दो को एक पॉइंट पाँच से गुणा कर लो, ये पॉइंट जितनी भी आती है ये आ जाएगी नौ पॉइंट जीरो तीन तीन गुणा दस की घात तेईस। क्लियर? आपको पता है एक मोल में अवयवी कण होते हैं, ये हो जाएंगे छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस, और आधा मोल का इसका आधा कर लो, फिर दोनों को जोड़ लो, चाहे एक पॉइंट पाँच से सीधा गुणा कर लो। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है अंतः केंद्रित घनीय संरचना में संकुलन क्षमता कितनी होती है? तो अंतः केंद्रित में अड़सठ परसेंट होती है बीसीसी। फिर है फलक केंद्रित घनीय एकक कोष्ठिका में अवयवी कण फलक केंद्रित में चार होते हैं। फिर है विषमलंबा क्रिस्टल तंत्र से संबंधित अक्षीय दूरियां और अक्षीय कोण में संबंध लिखना है। तो घनीय द्विसमलंबाक्ष और विषमलंबाक्ष, विषमलंबाक्ष के लिए अक्षीय दूरियां हो जाएंगी नॉट इक्वल टू तीनों, और अक्षीय कोण हो जाएंगे alpha is equal to beta is equal to gamma is equal to ninety degree. ये हो जाएगा रिलेशन। क्लियर? नेक्स्ट अगला सवाल है, किस प्रकार के ठोस विद्युत चालक आघातवर्धीय और तन्य होते हैं? तो आघातवर्धीय और तन्य धात्विक ठोस होते हैं। ये विद्युत के चालक आघातवर्धीय भी होते हैं और तन्य भी होते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से सहसंयोजक ठोस छांटिए। तो NaCl आयनिक है, कॉपर धात्विक है, तो सिलिकॉन कार्बाइड और एल्यूमिनियम नाइट्राइड सहसंयोजक ठोस के एग्जाम्पल हो जाएंगे। क्लियर? नेक्स्ट, जब अवयवी कण एकक कोष्ठिका के केवल कोनों पर उपस्थित हो, यानी इसकी बात हो रही है, ये तो इसको क्या कहते हैं? आधे एकक कोष्टिका कहते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, एक पदार्थ ठोस अवस्था में विद्युत रोधी परंतु गलित और जलीय विलयन में विद्युत विद्युत का चालन करता है, ये किस प्रकार का ठोस है? तो ये आयनिक ठोस है। आयनिक ठोस आपको पता है ठोस अवस्था में विद्युत के कुचालक होते हैं, परंतु गलित अवस्था या फिर इनका जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है। क्लियर? फिर नेक्स्ट है विषमदेशिकता का गुणधर्म कौन से ठोसों में पाया जाता है? तो विषमदेशिकता का गुणधर्म आपको पता है क्रिस्टलीय ठोसों में पाया जाता है। क्रिस्टलीय ठोसों में, क्रिस्टलीय ठोस क्या होते हैं? विषमदेशिक होते हैं। क्लियर? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपन, और अगला सवाल है अपना, पुरानी इमारतों की खिड़कियों और दरवाजों के कांच नीचे से मोटे ऊपर से पतले क्यों होते हैं? क्योंकि कांच में धीमी गति से बहने का गुणधर्म पाया जाता है, इसलिए नीचे तरफ नीचे की तरफ कांच बह जाता है। कांच में धीमी गति से बहने का गुण पाया जाता है। क्लियर? फिर है सिक्सटीन, तत्व बी के परमाणुओं से एच सी पी जालक बनता है। तो एक तो ए है, एक बी है, ये तो ए हो गया, ये बी। अब वो कह रहा है बी के परमाणुओं से एच सी पी जालक, तो बी को एक मान लो, ए के परमाणु चतुष्फलकीय रिक्तियां, तो बी को जो जाल बनाता उसको एक मान लिया, तो चतुष्फलकीय रिक्तियां दो हो जाएंगी, अष्टफलकीय रिक्तियां एक, चतुष्फलकीय दो। अब ए के परमाणु देखो, चतुष्फलकीय रिक्तियों का दो बटा तीन भाग ग्रहण करते हैं, तो दो का दो बटा तीन, तो ये हो जाएगा चार बटे तीन, ये हो जाएगा एक। दोनों को ऐसी संख्या से गुणा कर दो कि दोनों पूर्णांक में कन्वर्ट हो जाए, तीन से तीन कैंसिल, तो ये हो जाएगा तीन और ये हो जाएगा चार। A four B three, formula A four B three हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट अगला सवाल है फ्रेंकल दोष और शॉटकी दोष में क्या अंतर है? तो फ्रेंकल दोष में घनत्व अप्रभावित रहता है, शॉटकी दोष में घनत्व कम हो जाता है। फ्रेंकल दोष में घनत्व क्या हो जाता है? कोई प्रभाव प्रभाव नहीं पड़ता है घनत्व पर, शॉटकी दोष में घनत्व कम हो जाता है। नेज अर्धचालकों के उदाहरण लिखिए, तो नेज अर्धचालक सिलिकॉन और जर्मेनियम। नेक्स्ट है कुल कितने प्रकार के भरे हुए जालक संभव हैं? तो कुल चौदह, उन्नीसवां सवाल, कुल चौदह टाइप के भरे हुए जालक संभव हैं। और नेक्स्ट है ताप बढ़ने पर चालकों की चालकता घटती है, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है वो अपने माध्य स्थिति के इर्द गिर्द ऊपर नीचे दोलन करना शुरू कर देते हैं। आप चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे के लिए, इस पर वीडियो अपलोड होते रहते हैं निरंतर। धन्यवाद।